Hello friends, welcome to my YouTube channel. So guys, आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं जो आपका UP Police Constable का एग्ज़ाम होने वाला है 18 February 2024 को, उसी के जनरल हिंदी के टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं और जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस, UP Police Constable की एग्जाम डेट घोषित कर दी गई है। 17 और 18 फरवरी को एग्जाम आयोजित किया जाएगा। आप लोगों के पास सिर्फ 22 दिन शेष हैं। तो आज मैं आप लोगों के लिए जनरल हिंदी के कुल 75 क्वेश्चंस लेकर आया हूं। अगर आप लोगों ने इन 75 क्वेश्चंस में 70 क्वेश्चंस के सही जवाब दिए तो आप लोग समझ लीजिएगा कि जनरल हिंदी की जो आप लोगों की तैयारी है वो काफ़ी हद तक अच्छी है। तो खुद से प्रयास कीजिएगा इन सभी क्वेश्चंस के आंसर देने का। 2 से 3 सेकंड के बाद मैं आंसर क्लियर कर दूंगा। तो आज के इस सेशन में पहला क्वेश्चन रहेगा, क्वेश्चन है गाइस कि हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या कितनी होती है? 32, 34, 36 या 33। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है जो कि परीक्षा में बार बार पूछा जाता है। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर डी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या होती है 33। निर्देश 2 से 6, नीचे एक एक शब्द की वर्तनी के अनेक रूप प्रस्तुत हैं। शुद्ध वर्तनी का चयन करना है आप लोगों को। तो आपको यह बताना है कि श्रृंगार की शुद्ध वर्तनी क्या होगी। देखिए, श्रृंगार की शुद्ध वर्तनी होती है ऑप्शन नंबर ए। जब आप श्रृंगार लिखते हैं ना तो श्रृंगार ऐसे लिखा जाता है। अध्येता, अध्येता की शुद्ध वर्तनी क्या होगी? सोच समझकर आंसर दीजिएगा सभी बच्चे। अध्येता, जब आप अध्येता लिखते हैं ना, आ आधा घा, ये एक ही मात्रा और ता बड़ा की मात्रा, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। कवित्री काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लगभग लगभग यूपी की सभी परीक्षाओं में यह क्वेश्चन पूछा जाता है। कवित्री की शुद्ध वर्तनी क्या होगी? कवित्री की शुद्ध वर्तनी क्या होगी? जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। देखिए, कवित्री की शुद्ध वर्तनी होती है ऑप्शन नंबर सी, कवित्री। नक्षत्र, नक्षत्र की शुद्ध वर्तनी क्या होगी? अब आपको यह बताना है नक्षत्र की शुद्ध वर्तनी क्या होगी। नक्षत्र यानी ऑप्शन नंबर we, नक्षत्र जब आप लिखेंगे तो नक्षत्र को ऐसे लिखा जाता है, ठीक है। अंतर्ध्यान, अंतर्ध्यान की शुद्ध वर्तनी क्या होगी? अब आपको यह बताना है। अंतर्ध्यान, ऑप्शन नंबर वी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से जो है आप लोग शुद्ध वर्तनी को पहचान सकते हैं। देखिए, जो आप मैंने आप लोगों को शुद्ध वर्तनी कराई है ये पेपर में लगभग लगभग सभी परीक्षाओं में पूछी जाती हैं, तो एक बार आप लोग देख लीजिएगा।
सो गाइस अगला क्वेश्चन है कि दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार को क्या कहते हैं? समास, संधि, प्रत्यय, उपसर्ग। दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार को क्या कहा जाता है? तो दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार को कहते हैं संधि, यानी कि ऑप्शन नंबर we जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है गाइस कि संतोष का संधि विच्छेद क्या होगा? संतोष का संधि विच्छेद क्या होता है? समधन तोष, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगर मान लीजिए अगर पेपर में पूछ लिया जाए कि संतोष में प्रयुक्त संधि कौन सी होगी, तो संतोष में व्यंजन संधि हो जाएगी, तो यह भी आपको ध्यान में रखना है। उज्ज्वल का सही संधि विच्छेद क्या होगा? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पेपर में छपने वाला। उज्ज्वल का सही संधि विच्छेद क्या होगा यह आपको बताना है। उत धन ज्वल, यानी कि ऑप्शन नंबर वी जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। और उज्ज्वल में प्रयुक्त संधि कौन सी होगी? व्यंजन संधि। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, क्वेश्चन है गाइस कि विश्वामित्र का संधि विच्छेद क्या होगा? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। विश्वामित्र, विश्वधन आमित्र, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। संगम का संधि विच्छेद क्या होगा? संगम का संधि विच्छेद क्या होगा? समधन गम, यानी ऑप्शन नंबर वी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। संगम में प्रयुक्त संधि कौन सी हो जाएगी? व्यंजन संधि, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है गाइस? समास शब्द का अर्थ क्या होता है? संक्षेप, टिप्पणी, सार या व्यास। समास शब्द का अर्थ क्या होता है यह आपको बताना है। समास शब्द का अर्थ होता है संक्षेप, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अनायास में समास क्या होगा यह आपको बताना है। अनायास में कौन सा समास होगा? नर समास, ऑप्शन नंबर we correct हो जाएगा। वैसे इस टाइप के क्वेश्चन पूछे नहीं जाएंगे, इससे आप निश्चिंत रहिए। अगला क्वेश्चन क्या है कि उपसर्ग का प्रयोग होता है शब्द के आगे, शब्द के पीछे, शब्द के बीच में, इनमें से कोई नहीं। देखिए जब आप उपसर्ग करते हैं ना, जो आपका स्टार्टिंग जो शब्द होता है, यानी कि आगे का शब्द जो होता है उसको हम उपसर्ग कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और जो पीछे का शब्द होता है उसे हम कहते हैं प्रत्यय। पुरोहित में प्रयुक्त उपसर्ग क्या होगा? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। तो पुरोहित में प्रयुक्त उपसर्ग होता है पुर, ऑप्शन नंबर वी जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है गाइस कि खुश किस्मत में उपसर्ग किस भाषा का है? अरबी, फारसी, तुर्की, संस्कृत। खुश किस्मत में उपसर्ग किस भाषा का, ये आपको बताना है। देखिए खुश किस्मत में जो उपसर्ग हो जाएगा ये फारसी भाषा का है, यानी ऑप्शन नंबर वी जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। दोषहर्ता में, दोषहर्ता में प्रत्यय का चयन कीजिए। दोषहर्ता में प्रत्यय क्या लगेगा? हर्ता, दोषहर्ता, यानी लास्ट वाला शब्द, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेगा। 18 से 20 नीचे विशेषण शब्द दिए गए हैं, इसके साथ प्रयुक्त होने के लिए विकल्प स्वरूप चार संज्ञा शब्द दिए गए हैं, आपको गलत विकल्प का चयन करना है। जैसे कि इसमें यह बताया गया है कि तंग, तंग में, या आपको यह बताना कि तंग में कौन सी संज्ञा होगी, आपको गलत विकल्प का चयन करना है। इसमें यह भी बताया जा रहा है तो तंग में कौन सा, कौन सी संज्ञा नहीं होगी, हाल, गली, कमीज या कामना। ऑप्शन नंबर डी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाए, कामना। सीधा, मूर्ति, सवाल, आदमी, रास्ता, कौन सी संज्ञा इसमें नहीं होगी, आपको यह बताना है। मूर्ति, ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। देखिए सीधा का अर्थ होता है सवाल भी होता है, सीधा आदमी भी नहीं होता है, रास्ता भी सीधा नहीं होता, लेकिन जो मूर्ति है ना, मूर्ति, मूर्ति ये अलग शब्द हो जाएगा, यानी ये सबसे अलग है, ये नहीं होगा, ऑप्शन नंबर ए। प्रिय, देखिए प्रिय विषय भी प्रिय होता है, कवि भी प्रिय होता है, मित्र भी प्रिय होता है, लेकिन जो बैरी है ना ये प्रिय नहीं होता है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी वैरी। नीचे प्रत्येक शब्द में चार शब्दों के समूह हैं, एक शब्द बेमल है, उसका चयन करना है आप लोगों को। प्रत्यक्ष, साक्षात, साकार, सम्मुख। तो इसमें देखिए सी वाला ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, साकार जो है ना ये आपका बेमल शब्द हो जाएगा। ओके, बाईस क्वेश्चन देखिएगा, अंत, प्रवेश, छोर, सिरा, इसमें आपको बेमल शब्द की पहचान करनी है, सो समझकर आंसर दीजिएगा सभी बच्चे। तो इसमें देखिए जो प्रवेश है ना, प्रवेश, ये आपका बेमल शब्द हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर we correct हो जाएगा। अंक, चिन्ह, निशान, संख्या, इसमें आपको बेमल शब्द की पहचान करनी है, सो समझकर आंसर दीजिएगा सभी बच्चे। देखिए संख्या जो है ना ये आपका बेमल शब्द हो जाएगा। अंक, चिन्ह, निशान, अंक, चिन्ह, निशान, ये सबसे अलग हो जाएगा। अंधेर, धांधली, अशांति, अन्याय, बेमल शब्द कौन सा होगा इसमें से, ये आपको बताना है। अशांति जो है ना ये आपका बेमल शब्द हो जाएगा। ठीक है, अनिष्ट, अशुभ, अहित, हानि, इसमें बेमल शब्द कौन सा होगा? तो इसमें जो हानि है ना ये आपका बेमल शब्द हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। सरस्वती का पर्यायवाची शब्द नहीं है, वाणी, वीणापाणि, कमला, शारदा। जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। देखिए इसमें जो आपका सी वाला ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, कमला जो है ना ये सरस्वती का पर्यायवाची शब्द नहीं है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
भुजंग का पर्यायवाची शब्द नहीं है, ब्याल, गरुण, सर्प, पनंग। भुजंग का पर्यायवाची शब्द नहीं है, ये आपको बताना है। तो देखिए इसमें जो आपका वी वाला ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाए। गरुड़ जो है ना, ये भुजंग का पर्यायवाची शब्द नहीं है। जलद का पर्यायवाची शब्द नहीं है, घन, वारित, अंबर, बलाहक। जलद का पर्यायवाची शब्द नहीं है, ये आपको बताना है। तो इसमें देखिए सी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाए। अंबर जो है ना, ये जलद का पर्यायवाची शब्द नहीं है। अनुचर का पर्यायवाची शब्द नहीं है, सेवक, चाकर, निर्जर या भृत्य। अनुचर का पर्यायवाची शब्द नहीं है, ये आपको बताना है। देखिए निर्जर जो है, निर्जर ये अनुचर का पर्यायवाची शब्द नहीं है, तो सी ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, चतुर का पर्यायवाची शब्द नहीं है, दक्ष, नागर, पटु, देवप्रिय। चतुर का पर्यायवाची शब्द नहीं है, ये आपको बताना। देखिए देवप्रिय जो है ना, ये चतुर का पर्यायवाची शब्द नहीं है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। नीचे मुख्य शब्द के चार अर्थ दिए गए हैं, सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ का चयन कीजिए। जैसे कि इसमें यह बताया गया प्रतिघात, तो चार शब्द दिए गए हैं, सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ का चयन करना है आप लोगों को। प्रतिघात, चोट के बदले चोट, भारी चोट, हत्या, उल्टे हाथ से चोट। प्रतिघात यानी इसका अर्थ होता है चोट के बदले चोट। ऑप्शन नंबर ए जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। अशक्त, अशक्त, शक्तिमान, सक्षम, शक्ति प्राप्ति के, के लिए प्रतिमान। अशक्त को क्या कहेंगे हम? यानी कि अक्षम। ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। रंग भवन, रंग भवन, जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। रंग हुआ भवन, नाट्यगृह, रंग बनाने का कारखाना, रंग रेलियां बनाने का स्थान। तो ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, रंग बनाने का कारखाना। त्रिकालज्ञ, तीन समय तक, तीन ही तीनों समय होने वाला, कालातीत, सर्वज्ञ, त्रिकालज्ञ। तो त्रिकालज्ञ को कहते हैं सर्वज्ञ। ऑप्शन नंबर डी जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। उतंग, फैला हुआ, बहुत दूर, ऊंचा, मनमाना। उतंग को क्या कहेंगे ये आपको बताना है। तो उतंगों को कहते हैं ऊंचा, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अनागत का विलोम शब्द क्या होता है ये आपको बताना है। वर्तमान, भूतकालिक, विगत, आगत। अनागत का विलोम शब्द क्या होगा? अनागत का विलोम शब्द होता है आगत, यानी ऑप्शन नंबर डी जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अधुनातन का विलोम शब्द क्या होगा? पुरातन, भूतकालिक, प्राचीन, विगतकालीन। अधुनातन का विलोम शब्द क्या होता है ये आपको बताना है। तो अधुनातन का विलोम शब्द होता है पुरातन, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।
आशा का विलोम शब्द क्या होगा ये आपको बताना है, जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और काफी इजी भी है। आशा का विलोम शब्द होता है निराशा, यानी ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। देखेगा क्वेश्चन है कि हिंदी भाषा की कितनी विख्यात बोलियां हैं? चार, दस, आठ या पांच। हिंदी भाषा की कुल आठ विख्यात बोलियां हैं, तो ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। क्वेश्चन है गाइस कि हिंदी भाषा का प्रथम प्रमाणिक ग्रंथ कौन सा है? सतसई, रामलला नहछू, पृथ्वीराज रासो, आला उदल। हिंदी भाषा का प्रथम प्रमाणिक ग्रंथ कौन सा है यह आपको बताना है। तो हिंदी भाषा का प्रथम प्रमाणिक ग्रंथ है पृथ्वीराज रासो, तो पृथ्वीराज रासो यानी ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे। क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा हिंदी साहित्य का काल विभाजन नहीं है? आधुनिक काल, भक्ति काल, रीति काल या संयुक्त काल। कौन सा हिंदी साहित्य का काल विभाजन नहीं है यह आपको बताना है। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर डी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। संयुक्त काल आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। सो गाइस अगला क्वेश्चन क्या है कि क्रियापरक व्याकरणिक कोटि चिन्हित कीजिए। कारक, लिंग, वचन, पक्ष। क्रियापरक व्याकरणिक कोटि चिन्हित कीजिए। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर ए की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। कारक आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। सो गाइस अगला क्वेश्चन क्या है कि चूड़ी अच्छी थी में थी कौन सी क्रिया है? योजक क्रिया, अधिकार घोतक क्रिया, औचित्य बोधक क्रिया, अप्रत्यक्ष क्रिया। चूड़ी अच्छी थी में थी कौन सी क्रिया ये आपको बताना है। तो ये एक योजक क्रिया हो जाएगी, तो ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे। क्वेश्चन है गाइस कि मूल अकर्मक धातुओं के साथ प्रत्यय जोड़कर बनाई गई क्रिया धातुएं क्या कहलाती हैं? संयुक्त धातु, द्विकर्मक धातु, साधित सकर्मक धातु, समस्त धातु। मूल अकर्मक धातुओं के साथ प्रत्यय जोड़कर बनाई गई क्रिया धातुएं क्या कहलाती हैं ये आपको बताना है। सो गाइस ये कहलाती हैं साधित सकर्मक धातु, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। क्वेश्चन क्या है कि सारंग लव सारंग चल कई सारंग की ओट, सारंग छीनो पाई के सारंग कई गई चोट। उक्त पद्य में कौन सा अलंकार विद्यमान है? उत्प्रेक्षा, श्लेष, यमक, रूपक। तो जो भी विद्यार्थी ऑप्शन नंबर सी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। यहां हो जाएगा यमक अलंकार, ठीक है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है क्वेश्चन कहा है कि जुगुप्सा का स्थायी भाव किस रस से संबंधित है? करुण रस, रौद्र रस, बीभत्स रस, अद्भुत रस। जुगुप्सा का स्थायी भाव किस रस से संबंधित है यह आपको बताना है। तो ये संबंधित है बीभत्स रस, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। अगला क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा छंद प्रकार नहीं है? दृष्टांत, चौपाई, दोहा, सोरठा। ए ऑप्शन जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, दृष्टांत आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा, दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि व अयादि संधि के किस मूल शब्द के सॉरी मूल भेद के अंतर्गत सन्निहित हैं? व्यंजन संधि, स्वर संधि, विसर्ग संधि, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो जो भी अभ्यर्थी ऑप्शन नंबर वी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, स्वर संधि आपका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, प्रश्न संख्या उनचास से पचास, उपयुक्त समास चिन्हित कीजिए। पथ भ्रष्ट, पथ भ्रष्ट, पथ भ्रष्ट में कौन सा समास होगा? पथ में भ्रष्ट। कर्ता ने कर्म को करण के द्वारा संप्रदान के लिए अपादान से संबोधन मैं पैपर। तो ये आप लोगों ने बचपन में काफी बार पढ़ा होगा कि कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान को के लिए अपादान से संबंध का के की रा रे री अधिकरण में पर। अब इसमें ये क्या पूछा है कि पथ भ्रष्ट यानी पथ में भ्रष्ट, तो पथ अलग हो जाएगा और भ्रष्ट अलग हो जाएगा, यानी पथ में भ्रष्ट है ना, तो इसलिए यहाँ पर हो जाएगा तत्पुरुष समास। इस टाइप के क्वेश्चन अगर आप लोगों को करने हैं तो ये आपको ट्रिक याद करनी पड़ेगी, बचपन में आप लोगों ने काफी बार पढ़ा होगा। और इससे संबंधित कोई भी क्वेश्चन अगर पेपर में पूछा जाता है वो भी आप लोग सॉल्व कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे, क्वेश्चन क्या है कि अष्टाध्यायी में कौन सा समास होगा, ये आपको बताना है। अष्टाध्यायी में कौन सा समास होगा? तो अष्टाध्यायी में हो जाता है द्विगु समास। क्यों होगा वो भी जान लीजिए, क्योंकि ये एक संख्यावाची है। अष्टाध्यायी यानी कि आठ निकल रहा है ना इसमें, तो ये संख्यावाची है, इसलिए यहां हो जाएगा द्विगु समास। अगला क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे, सुमित्रा नंदन पंत को किस कृति पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला? स्वर्णधूलि, लोकायतन, युगवाणी या चिदम्बरा? सुमित्रा नंदन पंत को किस कृति पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला, ये आपको बताना है। तो जो भी अभ्यर्थी ऑप्शन नंबर डी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाए, चिदम्बरा आपका सही आंसर हो जाएगा। सो अगला क्वेश्चन क्या है, ब्रज भाषा का विकास किस अपभ्रंश से हुआ? शौरसेनी, पैशाची, मागधी, अर्धमागधी। ब्रज भाषा का विकास किस अपभ्रंश से हुआ है यह आपको बताना है। तो ये हुआ है शौरसेनी से, तो ऑप्शन नंबर ए जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेगा, तिरपन से सत्तावन निम्नलिखित अवतरण पर आधारित पांच प्रश्न दिए गए हैं। अवतरण को ध्यान से पढ़िए तथा प्रत्येक प्रश्न के उत्तर के लिए दिए गए चार विकल्पों में से उचित विकल्प का चयन कीजिए तथा निर्देशानुसार चिन्ह लगाइए। देखिए, अगर आपसे गद्यांश पूछा जाता है गद्यांश भी कह सकते हैं, अवतरण भी कह सकते हैं। तो गद्यांश को करने का तरीका क्या है? सबसे पहले गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़िए, पूरा गद्यांश ध्यानपूर्वक पढ़िए, उसके बाद क्वेश्चंस को पढ़िए, फिर आपको समझ में आ जाएगा कि आंसर क्या होगा। राष्ट्र के सर्वांगीण विकास के लिए चरित्र निर्माण परम आवश्यक है। जिस प्रकार वर्तमान में भौतिक निर्माण का कार्य अनेक योजनाओं के माध्यम से तीव्र गति के साथ संपन्न हो रहा है, वैसे ही वर्तमान की सबसे बड़ी आवश्यकता यह है कि देशवासियों के चरित्र निर्माण के लिए भी प्रयत्न किया जाए। उत्तम चरित्रवान व्यक्ति ही राष्ट्र की सर्वोच्च संपदा है। जनतंत्र के लिए यह जनतंत्र के लिए तो यह एक महान कल्याणकारी योजना है। जन समाज में राष्ट्र, संस्कृति, समाज एवं परिवार के प्रति हमारा क्या कर्तव्य है, इसका पूर्ण रूप से बोध कराना एवं राष्ट्र में व्याप्त समग्र भ्रष्टाचार के प्रति निषेधात्मक वातावरण का निर्माण करना ही चरित्र निर्माण का प्रथम सोपान है। पाश्चात्य शिक्षा और संस्कृति के अभाव से आज हमारे मस्तिष्क में भारतीयता भारतीयता के प्रति हीन भावना उत्पन्न हो गई है। चरित्र निर्माण जो कि बाल्यावस्था से ही ऋषिकुल, गुरुकुल, आचार्य कुल की शिक्षा के द्वारा प्राचीन समय से किया जाता था, आज की लॉर्ड मैकाले की शिक्षा पद्धति संचालित स्कूलों एवं कॉलेजों के लिए एक हास्यास्पद विषय बन गया है। आज यदि कोई पुरातन संस्कारी विद्यार्थी संध्यावंदन या शिखा सूत्र रखकर भारतीय संस्कृति में जीवन बिताता है तो अन्य छात्र उसे बुद्ध या अप्रगतिशील कहकर उसका मजाक उड़ाते हैं। आज हम अपने भारतीय आदर्शों का परित्याग करके परिश्रम के अंधानुकरण को ही प्रगति मान बैठे हैं। इसका घोतक परिणाम चारित्र दोष के रूप में आज देश में सर्वत्र दृष्टिगोचर हो रहा है। अब क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन क्या है कि चरित्र निर्माण की परम आवश्यकता है। चरित्र निर्माण की परम आवश्यकता क्या है? राष्ट्र के सर्वांगीण विकास के लिए ऑप्शन नंबर we जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। जनतंत्र के लिए लाभकारी हो सकते हैं निष्ठावान श्रमिक, धनवान व्यक्ति, उत्तम चरित्रवान व्यक्ति, शक्तिशाली सिपाही। उत्तम चरित्रवान व्यक्ति, ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, उन्नत राष्ट्र के लिए विकास का प्रथम सोपान है भ्रष्टाचार के प्रति निषेधात्मक वातावरण, वह जनता में सांप्रदायिक सद्भाव, राजनीति के कुशल दांव पेंच, वह चरित्र निर्माण के लिए शैक्षिक वातावरण। ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, भ्रष्टाचार के प्रति निषेधात्मक वातावरण। अगला क्वेश्चन क्या है गाइस कि अप्रगतिशील रूप में मजाक उड़ाया जाता है जो भारतीय संस्कृति में जीवन बिताता है। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे, क्वेश्चन क्या है गाइस कि भारतीयता के प्रति हीन भावना का कारण क्या है? इसका कारण क्या है? इसका कारण है लॉर्ड मैकाले की शिक्षा पद्धति। ऑप्शन नंबर we correct हो जाएगा।
निर्देश प्रश्न संख्या अट्ठावन से बासठ, निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न में तीन वाक्य दिए गए, त्रुटि वाले वाक्यांश को चुनिए और उसके अनुरूप ए बी सी डी पर चिन्ह लगाइए। यदि वाक्य त्रुटिहीन हो तो डी पर चिन्ह लगाइए। रामचरितमानस भक्ति काल की सबसे श्रेष्ठतम रचना मानी जाती है, कोई त्रुटि नहीं। बताइए क्या आंसर होगा? तो जो लोग बी ऑप्शन पर टिक कर रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे कि सबसे श्रेष्ठतम बी ऑप्शन। ठंड के दिनों में प्रातः काल के समय सर्दी काफी बढ़ जाती है, कोई त्रुटि नहीं। इसमें हो जाएगा प्रातः काल के समय, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जब मोहन सभा स्थल पर पहुंचा तो सभा विसर्जन हो चुकी थी, कोई त्रुटि नहीं। देखिए सभा खत्म हो चुकी थी, ना कि विसर्जन हो चुकी थी, तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, मैं जिस बस में, मैं जिस बस से जा रहा था वह बहुत भरी हुई थी, कोई त्रुटि नहीं। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, कोई त्रुटि नहीं। उसने लिखा था कि उसकी दु-, दुकान पर शुद्ध गाय का घी मिलता है, कोई त्रुटि नहीं। उसकी दुकान पर शुद्ध गाय, यानी ऑप्शन नंबर we correct हो जाएगा। प्रश्न संख्या तिरसठ से सड़सठ देखेगा, निम्नलिखित प्रत्येक कहावत के लिए चार चार समानार्थक वाक्यांश दिए गए हैं, उनमें से सही उत्तर के रूप में विकल्प का चयन कीजिए और उत्तर पद चिन्ह पर लगाइए। पत्थर की जोक नहीं लगती, पत्थर को जोक नहीं लगती, इसका मुहावरा क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, यानी हड्डी पर कोई प्रभाव नहीं होता। विगहम दृष्टि, इसका मुहावरा क्या होगा? गहरी नजर, तीखी नजर, मंद नजर या सरसरी नजर? ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, सरसरी नजर। वाणीधन औचित्य का सही संधि विच्छेद कौन सा होगा? वाणीधन औचित्य का सही संधि विच्छेद क्या होता है ये आपको बताना है। तो ऑप्शन नंबर ए जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। क्वेश्चन क्या है कि अन्वेषण का संधि विच्छेद कौन सा है? अन्वेषण का संधि विच्छेद क्या होगा ये आपको बताना है। अनुधन ईक्षण, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है कि शीतुत्व का संधि विच्छेद कौन सा है? जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, शीतधन ऋतु। अड़सठ से सत्तर क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित वाक्यों में उनके प्रथम तथा अंतिम अंश संख्या एक और छह के अंतर्गत दिए गए हैं। बीच वाले चार अंश या रा ला वा के अंतर्गत बिना क्रम के हैं। चारों अंशों को उचित क्रमानुसार व्यवस्थित कर सही विकल्प चुने। समय को परखने वाला, हो जाता है। जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। इसमें सी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पहले रा, ला, रा जाएगा रंग से घनाढ्य या और समय की, फिर उसके बाद वा उपेक्षा करने वाला करोड़पति से भिखारी हो जाता है। भारतीय गांव के, अब बताइए क्या आंसर होगा। भारतीय गांव के ऑप्शन नंबर वी, इसमें भी रा या लावा सुधार के लिए या अभी भारत सरकार को बहुत प्रयत्न और राज्य सरकारों को करना चाहिए। ठीक है, समाचार पत्रों में बताइए क्या आंसर होगा। ऑप्शन नंबर डी या वाराला या समाचार पत्रों में प्रकाशित विज्ञापनों द्वारा लोग उपयोगी आवश्यक तथा उत्तम पदार्थों से परिचित होते हैं। राम सीता से सुंदर है, इसमें कौन सा कारक है ये आपको बताना है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर दीजिए। अपादान कर्ता ने कर्म को करण के द्वारा संप्रदान के लिए अपादान से, अपादान से यानी राम सीता से, इसमें जो मेन चीज है वो है से, इसलिए यहां पर हो जाएगा अपादान कारक। मैंने आपको क्या बोला था कि आप इस टाइप के भी क्वेश्चंस कर लेंगे जब आप इस, इसे याद कर लेते हैं। निम्न में से कौन सा व्यंजन संघर्ष स्पर्श संघर्षी है, यानी ऐसे व्यंजन जिनको बोलने में बहुत ही संघर्ष करना पड़ता है। जा जो है ना, जा, इसको बोलने में बहुत ही संघर्ष करना पड़ता है, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है गाइस कि हिंदी आकृति की दृष्टि से निम्नलिखित में से किस प्रकार की भाषा है, किस प्रकार की भाषा है, तो ये हो जाएगी श्लिष्ट योगात्मक, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है कि शकल शकल का अर्थ क्या होता है, इसका अर्थ होता है संपूर्ण और अंश, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन रहेगा गाइस, ए राकेश यहां आओ, इस वाक्य में कौन सा कारक है? ए राकेश यहां आओ, संबोधन, यानी संबोधन हे ओ अरे, हे ए ए ओ अरे, इसलिए यहां हो जाएगा संबोधन कारक। ऑप्शन नंबर बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।